Hi everyone guys, आज का ये लेक्चर हमारा काफ़ी अमेजिंग होने वाला है। ओके, क्योंकि आज के इस लेक्चर में हम लोग जानने वाले हैं python के कुछ छोटे छोटे basics. ओके, जो कि जानने में आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा, समझिए। एंड इसके अलावा हमारे इस लेक्चर का जो मेन मोटिव है वो है हमारा python के दो कीवर्ड्स के बारे में जानना, जो कि है print और input. इनमें से print के बारे में आप लोग थोड़ा बहुत जानते होंगे, लेकिन आप लोगों को print के बारे में एकदम अच्छे से मैं आप लोगों को बताऊँ। उसके अलावा input जो कीवर्ड है उसका भी अच्छे से यूज़ करना सिखाऊंगा। ओके, और उसके अलावा हम लोगों ने जो आप लोगों के पिछले जो डाउट होंगे पिछले लेक्चर्स में जो मैंने फाइल्स वगैरह बनाए, python की फाइल्स बनाना, ये सारे सारे डाउट जो है ना आज के इस लेक्चर में क्लियर होने वाले हैं। ओके, तो इस लेक्चर को स्किप करने का खतरा बिल्कुल भी मत लेना। ओके, एंड इस लेक्चर को लास्ट तक ज़रूर देखना। ओके, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं।
तो गाइस चलिए फटाफट से जो है अपनी लिनक्स मशीन को ओपन करते हैं। ओके, लिनक्स मशीन मतलब कि हमारा Termux. ओके, तो हमने इसको ओपन किया। सो गाइस जैसे ही मैंने अपने Termux को ओपन किया, यहाँ पे एक बेसिक सा इंटरफेस सामने आ जाता है। ओके, अब मैं यहाँ पे एल एस कमांड टाइप करता हूँ और फिर कर देता हूँ एंटर। एल एस कमांड का मतलब आप लोग जानते हो कि एल एस से जो है हमारे जो जो भी फाइल्स एंड फोल्डर्स होते हैं वो सब लिस्ट हो जाते हैं। ठीक है, एल एस का मतलब लिस्ट। तो यहाँ पे सारे सामान लिस्ट हो चुका है। तो देखिए यहाँ पे आप लोगों को कुछ फाइल्स एंड फोल्डर्स मिले हैं, लेकिन आप लोगों को पता नहीं चल रहा होगा कि कौन सी चीज़ इसमें फाइल है, कौन सी चीज़ इसमें फोल्डर है। तो गाइस वो चीज़ पता करने के लिए आपको यहाँ पे कलर्स बताते हैं। देखिए यहाँ पे मेनली तीन कलर्स के आप लोगों को टेक्स्ट दिख रहे होंगे। पहला कलर जो है ब्लू कलर में आप लोगों को दिख रहा होगा। मैं इसको थोड़ा जूम करूँगा। देखिए यहाँ पे ब्लू कलर में यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं। ओके, उसके अलावा कुछ चीज़ें यहाँ पे व्हाइट कलर में, ओके, और उसके अलावा कुछ चीज़ें यहाँ पर ग्रीन कलर में, जैसे कि यहाँ पे एन जीरो। तो इन सब कलर्स का मतलब क्या है वो बताता हूँ मैं आप लोगों को। तो यहाँ पे क्या जितनी भी चीज़ें ब्लू कलर में होती हैं, ब्लू कलर में जितनी भी चीज़ें लिखी हुई होती हैं, वो सभी चीज़ें जो होती हैं वो होती हैं फोल्डर। यानी कि आप लोग इन फोल्डर्स के अंदर जा सकते हो, इनको ओपन कर सकते हो। अब इनको ओपन कैसे करना है, अंदर कैसे जाना, ये सब मैं भी आप लोगों को बताता हूँ, पहले आप लोग जानिए। तो ब्लू कलर की जितनी भी चीज़ें होंगी वो सारी होंगी फोल्डर्स। ओके, फोल्डर्स या फिर आप लोग उनको डायरेक्टरी भी कह सकते हो। लिनक्स की भाषा में इनको डायरेक्टरी ही कहा जाता है। ओके, बाकी आप लोग फोल्डर भी कह सकते हो। अब यहाँ पे व्हाइट कलर की चीज़ों पे आते हैं। तो जो चीज़ें व्हाइट कलर में लिखी हुई होती हैं वो क्या होती हैं, वो चीज़ें गाइस बेसिक फाइल्स होती हैं। चाहे वो वो फाइल क्या हो सकती है, वो फाइल एक एम पी थ्री फाइल हो सकती है यानी कि म्यूजिक, वो फाइल एक वीडियो फाइल हो सकती है, वो फाइल एक टेक्स्ट फाइल होती है वो हो सकती है, समझ गए। तो वो कोई सी भी फाइल होगी वो जो होगी वो व्हाइट कलर में होगी, समझ गए। अब बात करते हैं यहाँ पे ग्रीन कलर की। तो ग्रीन कलर क्या होता है, ग्रीन कलर की वो चीज़ वो टेक्स्ट होती है, मतलब वो चीज़ें ग्रीन कलर की होती है Termux में जिन चीज़ों का एडमिनिस्ट्रेटिव परमिशन मिल चुकी होती है, समझ गए। कोई भी फाइल है अगर आप लोग उसको एडमिनिस्ट्रेटिव परमिशन दे दोगे तो वो चीज़ जो है ग्रीन कलर की हो जाएगी। अब एडमिनिस्ट्रेटिव परमिशन क्या होती है, सो जिस फाइल को भी आप लोग एडमिनिस्ट्रेटिव परमिशन दोगे ना उस फाइल को अपने आपके Termux की पूरी स्टोरेज यूज़ करने की परमिशन मिल जाती है, समझ गए। अब मैं आप लोगों को जैसे कि यहाँ पे रिक्वेस्ट डॉट पी वाई है, ओके, ये व्हाइट कलर में ये एक सिंपल सी फाइल है, python फाइल है, ठीक है, क्योंकि डॉट पी वाई रखा है। तो इसको मैं ग्रीन कलर में आप लोगों को चेंज करके दिखाता हूँ। तो मैं इसको ग्रीन कलर में कैसे चेंज करूँगा, जब मैं इसको दे दूंगा एडमिनिस्ट्रेटिव परमिशन। तो किसी भी चीज़ के यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव परमिशन कैसे देते हैं आप लोग ये सीखे। तो मैं यहाँ पे सिंपली सी एच मोड लिखूंगा, ये कमांड है, स्पेस दूंगा, फिर प्लस लिखूंगा, फिर यहाँ पे एक्स स्पेस, फिर मुझे रिक्वेस्ट डॉट पी वाई को जो है यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव परमिशन देनी है, तो मैं इसको यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, यानी कि सिंपली यहाँ पे टाइप कर दूंगा और फिर कर दूंगा एंटर। तो देखिए अब मैं वापस यहाँ पे एल टाइप करता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं रिक्वेस्ट डॉट पी वाई जो है इसको एडमिनिस्ट्रेटिव परमिशन मिल चुकी है। हालांकि ये रन वैसे ही करेगा जैसे व्हाइट कलर के होने के टाइम पे करता था, इसका जो काम है ये वही रहेगा, काम कुछ सेम नहीं, काम जो है सब कुछ सेम रहेगा, बस इसका कलर जो है चेंज हो गया। यानी कि अब हमें ये पता लग रहा है कि हाँ भाई रिक्वेस्ट डॉट पी वाई जो है इस फाइल को एडमिनिस्ट्रेटिव परमिशन मिल चुकी है, और ब्लू कलर हमें बताता है कि ये एक फोल्डर है, ठीक है।
ओके गाइस, तो याद रखना कि हम लोग जो है ना अपने Termux में प्रोग्रामिंग करना सीख रहे हैं, डेवलपिंग करना सीख रहे हैं, ओके, ना कि कोई छोटा सा टूल यूज़ कर रहे हैं। तो हम लोग जब अपने Termux में प्रोग्रामिंग कर रहे हैं तो यार हम लोगों को सबसे पहले अपने Termux के अंदर नेविगेट करना आना चाहिए। अब नेविगेट करना क्या होता है, तो गाइस नेविगेट करने का मतलब आप लोग ये समझिए कि हम लोगों को अपने Termux में घूमना आना चाहिए। घूमने का मतलब हम लोग किसी भी फोल्डर में घुस जाएँ और उसी फोल्डर से फिर बैक आ जाएँ, या फिर उस फोल्डर से सीधा अपने होम के अंदर आ जाएँ, किसी फोल्डर में जाके फाइल्स को देख लें, या फिर अगर हम घूमते घूमते अपने Termux से कहीं खो गए हैं तो पता करें कि हम लोग अभी हैं कहाँ पर। तो ये सब चीज़ें चलिए अभी हम सीखते हैं। सो गाइस, अपने Termux में घूमने के लिए हम लोग बेसिकली जो है सीडी कमांड का यूज़ करते हैं कि सीडी से हम लोग किसी फोल्डर में घुस सकते हैं। चलिए फिर मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, ब्लू कलर में जितने भी यहाँ पे लिखे हुए टेक्स्ट हैं ये सभी के सभी फोल्डर्स हैं, ठीक है। और व्हाइट कलर की चीज़ें जो हैं ये फाइल्स हैं, और जो ग्रीन कलर की चीज़ें हैं वो सब आप लोगों को पता है, इनको परमिशन मिल चुकी है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग जो है स्टोरेज दिख रहा है, इस स्टोरेज के अंदर घुसते हैं, स्टोरेज के अंदर जाते हैं। तो स्टोरेज के अंदर जाने के लिए हम लोग जो है सी डी कमांड का यूज़ करेंगे। मैं यहाँ पे सिंपली सी डी लिखूंगा और हमें जाना किस में, स्टोरेज में जाना है, ओके। तो मैं यहाँ पे स्टोरेज लिख दूँगा, S T O R A G E, ये लिखा मैंने, अब कर दिया एंटर। तो देखिए अब मैं स्टोरेज के अंदर आ चुका हूँ। अब मुझे देखना है कि इस स्टोरेज के अंदर क्या क्या सामान पड़ा है। तो सिंपली मैं यहाँ पर एल एस टाइप कर सकता हूँ और एंटर कर दूंगा। तो देखिए अब इस स्टोरेज फोल्डर के अंदर जितनी चीज़ें पड़ी हैं वो सभी की सभी यहाँ पे लिस्ट हो चुकी है। अब आप आप लोग सोच रहे हो यार ये तो अलग कलर का आ गया है ना, ये तो स्काई ब्लू या फिर कोई वैसा नियॉन कलर टाइप का नियॉन कलर है। तो ये इसलिए इसका कलर ऐसा नहीं क्योंकि ये जो है ना एक्सटर्नल स्टोरेज के जो फोल्डर्स हैं वो ये भी फोल्डर्स ही हैं, ओके, लेकिन ये एक्सटर्नल स्टोरेज के फोल्डर्स हैं तो इसीलिए इनका कलर ऐसा है। बाकी अगर आप लोग इनमें से और किसी फोल्डर्स में जाओगे ना, लाइक ये मेटास्प्लेट फ्रेमवर्क, तो इनमें ऐसा कलर नहीं दिखेगा, तो आप लोग उसकी टेंशन मतलब हम लोग जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे मैं आप लोगों को चीज़ों के बारे में बताता जाऊँगा, ठीक है। तो ये भी हम जो एक्सटर्नल फोल्डर में आ चुके हैं। तो देखिए यहाँ पे ये सभी फोल्डर्स हैं। अब मैं मान लीजिए इसके अंदर से डी सी एम फोल्डर है, इसके अंदर जाना चाहता हूँ, तो मैं सिंपली यहाँ पे सी डी का यूज़ करूँगा क्योंकि सी डी से सी डी का यूज़ करके हम लोग किसी फोल्डर में जा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सी डी लिखूंगा, स्पेस दूंगा और यहाँ पर मैं सिंपली इस फोल्डर का नाम लिख दूंगा डी सी I am और फिर कर दूंगा एंटर। तो देखिए अब मैं डी सी I am के अंदर आ गया। अब मुझे इसके अंदर भी देखना है कि क्या क्या सामान है, तो मैं यहाँ पर भी एल एस टाइप कर दूंगा, एल एस टाइप किया मैंने, फिर कर दिया एंटर। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मैं डी सी I am के अंदर आ चुका हूँ। तो देखिए यहाँ पर भी इतने सारे फोल्डर्स हैं, कलर आप लोग देख रहे हैं ना ब्लू कलर में है, तो ये सभी फोल्डर्स हैं सिंपल। और गाइस ये सब फोल्डर्स कहाँ के, मेरे इन फोन है ना, जो फोन के इंटरनल स्टोरेज है वहाँ के फोल्डर्स हैं, ओके। तो देखिए वो सब बातें बात की, पहले हम लोग तो खैर नेविगेशन करना सीख रहे हैं। तो आप लोग देख सकते हैं हम लोग जो अपने फ़ोन के एक्सटर्नल स्टोरेज में आ गए, तो घूमते घूमते हम यहाँ तक आ गए, ओके। तो अब मान लीजिए हम लोग घूमते घूमते खो चुके हैं, ओके। आप लोगों को फोल्डर के अंदर घुसना तो आ गया, सीडी कमांड के उससे घुस जाएंगे। आप मान लीजिए घुसते घुसते आप लोग खो चुके हो, तो खोने खो गए हो तो आप लोगों को पता करना पड़ेगा ना कि आप लोग हो कहाँ पे। तो उसके लिए हम लोग सिंपली जो है पी डब्ल्यू डी ये कमांड ये सिंपली टाइप करेंगे और कर देंगे एंटर। तो आप लोग देख सकते हैं इसके बाद ये हमें लोकेशन बता देगा। तो यहाँ पे लोकेशन आ रही है slash data slash data slash com dot Termux files और होम फिर स्टोरेज और डी सी I am के अंदर हम लोग हैंगे, ओके। तो आप लोगों को समझ नहीं आएगा मैं जानता हूँ, बट कोई दिक्कत नहीं। अब आप लोग सीधा यहाँ से होम पर जाना चाहोगे तो होम पर जाने के गाइस दो तरीके हैं, या तो आप लोग सी डी टाइप करो और सिंपली कर दो एंटर, आप लोग आ चुके हैं होम पे। इसके अलावा एक और तरीका है, तो उसके लिए मैं वापस से जो है इसी स्टोरेज पे जाता हूँ, ओके, वही वापस से उसी जगह पे जाता हूँ। तो मैं इसको कॉपी करूँगा और यहाँ पे सी डी लिखूंगा और इसी को यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, ओके, और फिर कर दूंगा एंटर। तो देखिए वापस से मैं वहीं पर आ चुका हूँ, स्टोरेज के अंदर डी सी I am में वापस से आ गया, समझिए। तो ये भी एक तरीका है। अब मान लीजिए मुझे होम पे जाना है, तो होम पे जाने का एक तरीका तो मैंने आपको बताया था, सिंपली सी डी टाइप करो और एंटर कर दो। लेकिन एक और तरीका है, क्योंकि कभी कभार क्या होता है ना कि ये तरीका वर्क नहीं करता, इसलिए मैं आप लोगों को दूसरा तरीका बता रहा हूँ, दूसरा वाला एकदम वर्क करेगा। तो दूसरे वाले में क्या करना है, आप लोगों को सी डी टाइप करना है, स्पेस देना और यहाँ पे डॉलर लगाना है, ओके, डॉलर दिख रहा है डॉलर, और फिर सिंपली होम लिख देना, सिंपल इतना करोगे और फिर कर देना एंटर। तो देखिए अब आप लोग होम पे आ चुके हैं। अब आप लोग को चेक करना है कि भाई मैं होम पे आया कि नहीं आया, तो सिंपली पी डब्ल्यू डी लिख दो, आप लोग को पता लग जाएगा। आप लोग कहाँ पे देखो, यहाँ पे होम पे आ चुका हूँ मैं, ठीक है, ये लिखा है ना एंड होम, तो यही हम आ चुके हैं होम पे। तो आप लोगों ने सीख लिया कि आप लोग कहीं पे हो तो कैसे जाना है, कैसे खो गए हो गए तो वापस कैसे आना है। एंड यस, इसके अलावा मैं आप लोगों को एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं जो हूँ ना सिंपली यहाँ पे सी डी लिखूंगा और वापस से डी सी I am वाले फोल्डर के अंदर ही चल जाऊँगा, यानी कि दोबारा से एक्सटर्नल स्टोरेज में आ चुका हूँ। तो गाइस देखिए, अब मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि मैं यहाँ से डायरेक्ट होम पर ना जाऊँ, मैं यहाँ से सिर्फ एक स्टेप पीछे जाऊँ, एक बैक जाऊँ, डायरेक्ट होम पर ना जाऊँ, एक स्टेप पीछे जाऊँ। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए मैं सी डी लिखूंगा, स्पेस दूंगा और दो बार डॉट लगा दूंगा, सिंपल ये करूँगा और कर दूंगा एंटर। तो देखिए अब मैं सिर्फ उससे एक स्टेप पीछे आऊँ, यानी कि मैं पहले स्टोरेज और डी सी I am के अंदर, अब अब मैं स्टोरेज के अंदर आ चुका हूँ, डायरेक्ट होम के अंदर नहीं आया। ओके, अब मुझे एक और बार एक और बैक पीछे जाना है, सीधा होम पे नहीं जाना, सिर्फ एक बैक जाना है। तो मैं वापस सी डी टाइप करूँगा, स्पेस दूंगा और डबल डॉट लगा दूंगा, कर दूंगा एंटर। देखिए अब मैं सीधा इससे भी पीछे आ गया, तो इससे पीछे तो मैं होम पे था, नॉर्मल सी बात है, तो आप लोगों को पता ही होगा। अब मान लीजिए मैं इस पूरी स्क्रीन को क्लियर करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे simply C L E R clear command डालूंगा, एंटर कर दूंगा। तो देखिए स्क्रीन क्लियर हो चुकी है। मैं एल एस टाइप करता हूँ वापस से, देखिए अब मैं यहाँ पे होम पर हूँ अपने। ओके, तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को नेविगेशन करना थोड़ा बहुत आया होगा बाय। ओके गाइस, तो बाकी गाइस ये जो था ना ये बेसिक था, एंड उसके अलावा जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे और भी चीज़ें Termux के बारे में आप लोगों को पता चलते जाएंगे। तो चलिए फटाफट से अब जो python फाइल्स के बारे में जानेंगे। तो python फाइल्स क्या होती है, तो python फाइल्स वही गाइस जिसके अंदर हम लोग अपना कोड लिखते हैं, जिसको रन करते हैं। python फाइल्स का मतलब प्रोग्राम और python फाइल्स का मतलब टूल्स। तो Python files, program and tools तीनों की तीनों जो है सेम ही बात है। ओके, तो टेंशन मत लेना और कंफ्यूज मत होना। python प्रोग्राम हो चाहे python फाइल हो या python टूल हो, तीनों के तीनों का मतलब, तीनों तीनों बात का मतलब सेम ही है, समझ गए। तो अभी क्या हम जानते हैं फटाफट से कि python फाइल, python प्रोग्राम जो है उसको क्रिएट कैसे करें, उसको एडिट कैसे करें और उसको डिलीट कैसे करें। ठीक है, ये तीनों चीज़ आपको आप लोगों के लिए जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए फिर फटाफट से जानते हैं। तो गाइस सबसे पहले python फाइल को क्रिएट करना सीखेंगे। तो गाइस ये सब चीज़ें आप लोगों को मैं जानता हूँ आती हुई, लेकिन मैं इन सबको एक बार क्लियर करना चाहता हूँ ताकि आप लोगों के दिमाग में कोई भी कंफ्यूजन ना आए। फटाफट जानते हैं नैनो कमांड का ही यूज़ करते हैं हम लोग, ठीक है। नैनो कमांड से ही हम लोग जो है किसी भी python फाइल को क्रिएट करते हैं, एडिट करते हैं, समझिए। डिलीट करने का प्रोसेस मैं अभी आप लोगों को बता दूंगा। चलिए फटाफट से सबसे पहले क्रिएट करना सीखते हैं। तो सिंपली हम लोग क्या करते हैं, नैनो लिखते हैं, ठीक है, नैनो स्पेस और फिर हम लोग स्पेस देते हैं, नैनो लिखा फिर स्पेस दिया, फिर हम लोग को वो फाइल किस नाम से बनानी है सिंपली वो नेम लिख देते हैं। तो आप लोगों का कोई भी नेम हो सकता है, मैं यहाँ पे कुछ भी लिख देता हूँ, ठीक है, आप लोग कोई सा भी नेम लिख सकते हो। फिर हम लोग डॉट पी वाई लगाते हैं। डॉट पी वाई का मतलब यहाँ पे होता है कि हम लोग python की फाइल बना रहे हैं, समझ गए। तो यही एक सिंपल सा सिंटैक्स होता है जिससे हम लोग अपनी python की फाइल क्रिएट करते हैं। और फिर जैसे ही हम लोग करेंगे एंटर, तो यहाँ पे आप लोगों के सामने एक कोड एडिटर खुल जाता है, आप लोग आप लोग इसके अंदर पूरा पूरा कोड लिख सकते हो, समझ गए। तो आप लोगों ने सीख लिया कि python फाइल को क्रिएट कैसे करते हैं।
एंड अभी क्या है, जब आप लोगों की python फाइल क्रिएट हो जाए उसके अंदर आप लोग अपना कोड लिख लो, तो उसके बाद उसको सेव भी तो करना होता है ना। तो सेव कैसे करते हैं, सेव करने का प्रोसेस भी आप लोगों को पता है, लेकिन फिर भी एक बार मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो कंट्रोल प्रेस करते हैं, यहाँ पे सी टी आर एल करके एक बटन होता है सबसे ऊपर, Termux हमें देता है, उसको प्रेस करते हैं। नीचे आप लोगों को जेड के साइड में बिल्कुल एक एक्स मिलता है, जानते हो आप लोग यार, ठीक है। तो एक्स प्रेस करते हैं, कंट्रोल प्रेस करते हैं, फिर एक्स प्रेस करते हैं, ठीक है। उसके बाद आप लोगों से यहाँ पूछता है कि जो आप लोगों ने यहाँ पे लिखा है उसको मॉडिफाई करना है या नहीं। तो आप लोग अगर वहाँ पे वाई प्रेस करते हो तो आप लोग की जो ये चीज़ है वो सेव हो जाएगी, और अगर आप लोग नो प्रेस करते हो तो ये जो चीज़ है वो सेव नहीं होगी, समझ गए, नहीं होगी। तो यहाँ पे मैं जो हूँ सिंपली नो प्रेस करता हूँ क्योंकि मुझे इसको सेव नहीं करना। तो जैसे ही आप लोग नो प्रेस करोगे ये ऑटोमेटिक ही हट जाएगा, लेकिन जब आप वहाँ पे वाई प्रेस करोगे तो आप लोगों को एक बार एंटर भी प्रेस करना पड़ेगा, समझिए, कंफर्मेशन के लिए। तो ठीक है, वाई अगर आपको सेव करना तो वाई प्रेस करके एंटर करना। ये मैं आप लोगों पे छोड़ रहा हूँ, कुछ चीज़ें खुद भी करो यार, ठीक है। अच्छा चलो गाइस, अब फटाफट से एडिट करना सीखते हैं। तो मैं यहाँ पे एल एस टाइप करता हूँ, देखिए मेरे यहाँ पे कुछ फाइल्स आ गई। अब मैं इसमें से एडिट किससे करूँ, मैं L four dot P Y को एडिट करता हूँ। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने वेरिएबल्स के बारे में जाना था और उस टाइम पे लास्ट लेक्चर वाला मैंने आपको यही फाइल बना के दिखाई थी, ठीक है। तो इसी को हम लोग एडिट करते हैं। तो मान लीजिए कोई python फाइल या फिर कोई टी एक्स टी फाइल, चलिए टी एक्स टी फाइल को साइड रखते हैं, अभी के बारे में हम लोग python फाइल की बा, बात करते हैं। तो अगर कोई भी python फाइल पहले से बनी हुई है, कोई भी python प्रोग्राम पहले से बना हुआ है, अगर आप लोग उसको एडिट करना है तो क्या करोगे, तो सिंपली उसके लिए भी हम लोग जो नैनो कमांड का यूज़ करेंगे। हम लोग यहाँ पे एन ए एन ओ लिखेंगे, स्पेस देंगे और जिस फाइल को भी हमें एडिट करना है, जो फाइल पहले से बनी हुई है, सिंपली उस नाम को यहाँ पे कर देंगे कॉपी पेस्ट, यानी कि उस नेम का उस फाइल का नेम लिख देंगे। मैंने एल फोर डॉट पे यहाँ पे लिख दिया। अब फिर आप लोगों को सिंपली यहाँ पे कर देना है एंटर। तो देखिए वो फाइल खुल चुकी है, उसके अंदर जो भी कोड होगा वो आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा। कल हम लोगों ने मतलब लास्ट लेक्चर में अगर आप लोगों ने देखा हो तो आप लोगों को पता हो कि मैंने जो है यही वाला टूल बनाया था, एक प्रोग्राम बनाया था, इसके अंदर यही कोड था। तो ठीक है, आप लोग एडिट करना भी सीख गए। अब आप लोग मान लीजिए इसके अंदर कोई छेड़छाड़ी करते हो या कुछ लिख देते हो, ठीक है, print, मैं print लिख देता हूँ जैसे कि यहाँ पे, अच्छा छोड़ो कुछ नहीं लिखता। तो आप लोग कोई कोडिंग करते हो या कुछ मिटाते हो तो उसके बाद आप लोगों को इसको फिर से सेव करना पड़ेगा। अगर आप लोग उसको सेव नहीं करते तो जो है आप लोग जो इसमें लिखोगे वो सेव नहीं होगा। तो सेव कैसे करना है आप लोगों को वही सिंपल प्रोसेस है यार, सेम कंट्रोल प्रेस करोगे, एक्स प्रेस करोगे, अगर आप लोगों ने जो लिखा है इसको जो एडिट किया है, मॉडिफाई किया है, तो उस मॉडिफाई किए हुए को सेव करना है तो वाई प्रेस कर दोगे, मॉडिफाई किए हुए को सेव नहीं करना तो एन प्रेस कर दोगे। एन प्रेस करते ही जो है आप सीधा होम पे चले जाओगे, और अगर वाई प्रेस करते हो तो आपसे बोलेगा भाई एक बार एंटर प्रेस करो कंफर्मेशन के लिए। तो मैंने यहाँ पे एंटर प्रेस किया, अब मैं आ गया होम पे, ठीक है। पिछली बार मैंने एन प्रेस कर दिया था सिंपली, तो बिना एंटर करे ही होम पे आ चुका था, ठीक है। तो देखिए अभी आप लोग एडिट करना भी सीख गए। चलिए दोस्तों अब फटाफट से किसी फाइल को डिलीट करना सीखते हैं, क्योंकि मान लीजिए हम लोग python प्रोग्रामिंग सीख रहे हैं तो आप लोगों की बहुत सारी फाइल्स बनेंगे जब आप लोग उसको सीखोगे, नए नए प्रोग्राम्स बनाओगे तो तो उनको डिलीट करना भी आप लोगों को आना चाहिए। तो डिलीट करने के लिए हम सिंपली एक छोटी सी कमांड उसी का यूज़ करते हैं, उससे आप लोग फाइल, फोल्डर, टूल कुछ भी डिलीट कर सकते हो, तो कोई टेंशन की बात नहीं। कई लोग पूछते हैं किसी टूल को कैसे डिलीट करते हो, तो भाई सिंपली उस टूल का जो फोल्डर होता है ना, फोल्डर उसका ऐसे ही ब्लू कलर में होगा, समझ गए। तो उसको सिंपली डिलीट करने का तरीका भी यही होता है। सिंपली आप लोग क्या करना होता है, कमांड होती है आर एम होता है, आर एम लिखेंगे, आर एम मतलब रिमूव मान लो आप लोग, स्पेस देंगे, हाइफन डालेंगे, फिर आर एफ, ठीक है, R M space hyphen R F space, थोड़ा जूम करता हूँ आप लोग थोड़ा दिखे, ठीक है, स्पेस देंगे। फिर जिस फाइल को भी डिलीट करना है या जिस फोल्डर को डिलीट करना है सिंपली उसका नेम लिख दो। जैसे कि मुझे अभी यहाँ पर जो है ना रिक्वेस्ट डॉट पी वाई को डिलीट करना है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे simply R E Q U E S T dot P Y लिखूंगा, ठीक है, ये लिख दिया और फिर कर दूंगा एंटर। सिंपल अभी जो ये फोल्डर है या फाइल होगी तो सब जो भी होगा वो डिलीट हो जाएगा। मैं वापस से एल एस टाइप करता हूँ, देखिए तो यहाँ पे रिक्वेस्ट डॉट पी वाई जो है वो गायब हो चुका है, नहीं है।
अब मैं क्लियर स्क्रीन कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी आप लोग डिलीट करना भी सीख चुके हो किसी भी फाइल को। तो गाइस चलिए अब क्या करते हैं, थोड़ी सी कोडिंग भी कर ही लेते हैं, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं आप लोगों को ना फटाफट से print एंड input, ये दोनों कीवर्ड्स हैं, ठीक है, python के कीवर्ड्स है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स है। तो इन दोनों के जो है ना मैं आप लोगों को यूज़ करना, अच्छे से यूज़ करना सिखाता हूँ, ठीक है। तो फटाफट से अपने जो Termux उसकी पेटी खोल लो और शुरू हो जाओ। सो गाइस मैं जो है ना सबसे पहले आप लोगों को print जो फंक्शन है print, इसका यूज़ करना अच्छे से सिखाता हूँ। हालांकि आप लोगों ने देखा होगा इसका यूज़ हम लोग स्क्रीन पे किसी भी चीज़ को print करवाने के लिए करते हैं, लेकिन इसका यूज़ अच्छे से करना मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग जो फटाफट से ना एक सबसे पहले python की फाइल क्रिएट कर लेते हैं जल्दी से। तो हम नैनो कमांड को यूज़ करेंगे। आप लोगों को पता है कि python फाइल क्रिएट कैसे करनी है। तो मैंने यहाँ पे नैनो लिखा और ये हमारा lecture 5 है, तो मैं इस फाइल का नेम lecture 5 लिख देता हूँ, फिर डॉट पी वाई हम लगा देंगे, फिर कर दूँगा मैं एंटर। तो देखिए हमारा जो है python की फाइल क्रिएट हो चुकी है। अब मैं इसके अंदर फटाफट से कोडिंग करके आप लोगों को बताता हूँ कि print के हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली हम लोग जो है ना print का यूज़ दो चीज़ों के साथ कर सकते हैं। पहली चीज़ जो है स्ट्रिंग के साथ, दूसरी चीज़ है जो वेरिएबल के साथ। तो दोनों के साथ मैंने आप लोगों को बता रखी है, ठीक है। पहली चीज़ जो print का यूज़ है वो स्ट्रिंग के साथ तो मैंने आप लोगों को बताया, और लास्ट लेक्चर जो वेरिएबल वाला था उसमें मैंने आप लोगों को print का यूज़ वेरिएबल के साथ भी बताया था, लेकिन मैं आप लोगों को थोड़ा अच्छे से भी बताता हूँ। सो गाइस print का यूज़ हम लोगों को, अगर हमें स्क्रीन पर कोई भी बेसिक चीज़ print करानी है तो हम लोग print से कैसे print करा सकते हैं। सिंपली हम लोग print लिखेंगे, ठीक है, फिर ब्रैकेट लगाएंगे, फिर डबल कोट, और इसके अंदर हम लोग कुछ भी लिख देंगे। जैसे कि मैं आप लिख देता हूँ हेलो सब्सक्राइबर्स, ओके, आप लोग ही हो यार, ठीक है। एंड यहाँ पे डबल कोट से इसको क्लोज किया तो देखिए ग्रीन कलर का हो गया, तो ये ग्रीन कलर हो गया मतलब कि ये ठीक है। अब मैं इसको ब्रैकेट से भी क्लोज कर दूंगा, ठीक है, इसका यहाँ से ब्रैकेट क्लोज कर दूंगा। अब एंटर कर दिया, देखिए अब क्या होगा कि अब इससे जो है ना मेरा print जो हेलो सब्सक्राइबर्स है ये जो है स्क्रीन पर print हो जाएगा। तो एक तो ये तरीका हो गया। उसके अलावा एक और तरीका है print का यूज़ करके किसी भी चीज़ को स्क्रीन पर print कराने का, और वो तरीका है वेरिएबल्स का। तो हम लोग उसके लिए क्या कहते हैं ना, सबसे पहले एक वेरिएबल बनाते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे ए नाम का एक वेरिएबल बनाया, ठीक है, वेरिएबल, और इसके अंदर मैंने असाइन करा दिया हेलो वर्ल्ड को, ओके। तो यहाँ पे मैं वही स्ट्रिंग है, तो स्ट्रिंग को मैंने आप लोगों को बताया था लास्ट लेक्चर में, कोई भी स्ट्रिंग हो तो उसको डबल कोट के अंदर ही लिखते हैं। तो मैं यहाँ पे ए के अंदर असाइन करा दूंगा हेलो वर्ल्ड को, ओके, हेलो वर्ल्ड, ठीक है। ये भी देखिए ग्रीन कलर का हो जाए तो ये ग्रीन कलर का हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, मैं print के अंदर P R I N T print और इसके अंदर ए को रख दूंगा। तो अब इससे क्या होगा, इससे भी जो है हेलो वर्ल्ड print होगा। तो देखिए यहाँ पे दोनों तरीके मैंने आप लोग को बता दिए। तो ये ऊपर वाला तरीका, ये स्ट्रिंग वाला तरीका कि यानी कि हम लोग print का यूज है जो सीधा स्ट्रिंग के साथ करते हैं, और जो नीचे वाला तरीका है ये है वेरिएबल वाला तरीका। तो print का यूज़ हम लोग वेरिएबल के साथ भी कर सकते हैं। तो आप लोग आप कहोगे भाई ऐसा क्यों, हम लोग सीधा ऊपर वाला तरीका नहीं यूज़ कर ले, print के साथ सीधा वही लिख दे, लेकिन गाइस ऐसा कुछ नहीं होता। सिचुएशन के हिसाब से हम लोग दोनों को अपनी अपनी जगह पे यूज़ करते हैं। अभी आप लोगों को धीरे धीरे पता लगेगा। तो बस आप लोग अभी के लिए यही जानें कि हम लोग print का यूज़ करते हैं। बाकी print के और भी बहुत सारे यूज़ होते हैं जो कि मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगा। एक बार मैं सब कुछ बता दूँगा तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएगा। अब चलिए फटाफट से जानते हैं input का यूज़। लेकिन गाइस मैं उससे पहले आप लोगों को एक बार इसको रन करके भी दिखाना चाहता हूँ। तो सिंपली यहाँ पे कंट्रोल एक्स फिर वाई फिर एंटर करके इसको सेव कर दिया मैंने, ओके। अब इसको रन भी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एल एस तो यहाँ पे python लिखता हूँ, स्पेस डालता हूँ, फिर L five okay L five dot P Y लिखा, रन कर दिया। तो देखिए हेलो सब्सक्राइबर्स हेलो वर्ल्ड दोनों दोनों print हुआ, ठीक है। एक ऊपर वाला जो है ये मैंने स्ट्रिंग का यूज़ करके print करा था, नहीं डायरेक्ट लिख दिया था print के अंदर, और दूसरा वाला जो नीचे वाला है इसको मैंने पहले वेरिएबल के अंदर रखा, फिर वेरिएबल को print का यूज़ करके print करा दिया। चलिए ये तो हो गया। अब input का यूज़ जानते हैं, ठीक है। तो इस input का यूज़ करने के लिए हम लोग जो है इसी वाले प्रोग्राम फाइल के अंदर इसी को एडिट करेंगे। तो सिंपली मैं यहाँ पे नैनो लिखूंगा, फिर एल फाइव यानी कि इसी वाली फाइल को हम लोग वापस से खोलेंगे, डॉट पी वाई इसी को हमने बनाया था ना अभी, तो इसी को वापस से खोल दिया। देखिए वापस से कोड आ गया। तो अब पहले इस सारे कोड को हटाते हैं यहाँ से और input का यूज़ करते हैं। तो गाइस input का यूज़ किस लिए होता है सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताता हूँ। गाइस अगर हमें अपने यूजर्स यानी कि जो बंदा हमारे टूल या हमारे प्रोग्राम को यूज़ कर रहा है उससे कुछ input लेना हो, यानी कि हम कहें भाई एंटर your name, तो हमें उस बंदे का नेम चाहिए, तो वो बंदा अपना नेम डालेगा, तो वो हम कैसे ले, तो उसके लिए हम लोग जो है input का यूज़ कर सकते करते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ P R I N T print, और इसके अंदर मैं लिखता हूँ यहाँ पे डबल कोट के अंदर एंटर your, फिर यहाँ पे नेम, ओके, और यहाँ पे मैंने इसको वापस से कर दिया क्लोज। अब मैं चाहता हूँ कि जब ये print हो उसके सामने तो वो बंदा अपना नेम लिखे, और जैसे ही वो बंदा अपना नेम लिखे ना तो वो नेम जो है मेरे पास आ जाए। तो अब गाइस यहाँ पे हम लोग वेरिएबल का यूज़ करते हैं। लास्ट लेक्चर में मैंने आप लोगों को वेरिएबल के बारे में बताया था, ओके। तो वेरिएबल जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब जब हमारा यूज़र के सामने एंटर your number print होगा तो हमारा जो यूज़र है वो उसमें अपना नाम डालेगा, तो वो नाम कहाँ पे आएगा, वो नाम आएगा एक वेरिएबल के अंदर। मैंने आप लोगों को बताया था ना वेरिएबल क्या होता है, वेरिएबल एक स्टोरेज मान लो कि वेरिएबल के अंदर हर चीज़ को जो हमारा डेटा या वैल्यू होती है वो चीज़ वेरिएबल के अंदर स्टोर होती है। तो ठीक है, तो हम लोग सबसे पहले एक वेरिएबल बना लेंगे। तो वेरिएबल का नाम आप लोग कुछ भी रख सकते हो, मैं यहाँ पे नेम रख देता हूँ क्योंकि हम लोग नेम ही तो मांग रहे हैं ना बंदे से, तो उसका नेम लिख दिया यहाँ पे। फिर is equal डालेंगे। अब नेम के अंदर हमें क्या चाहिए, उसका नाम, तो उसके लिए हम लोग input का यूज़ करते हैं। जैसे ही हम लोग input यहाँ पे एक कीवर्ड ही है तो सिंपली हम यहाँ पे input लिखेंगे और यहाँ पे सिर्फ ये ब्रैकेट लगा देंगे सिंपल। तो वैसे input को भी दो तरीके से यूज़ करते हैं, समझ गए। एक तरीका तो मैं आप लोगों को ये बता रहा हूँ, समझ गए। तो इससे क्या होगा कि अब जैसे ही बंदा एंटर your number print हो जाएगा उसके सामने, जैसे ही बंदा अपना नाम डालेगा वो नाम हमारे जो ये नेम नाम का वेरिएबल है ना, जो इसको एक बार सेलेक्ट करता हूँ ये, ओके ये हाँ, तो जो ये ए नेम नाम का वेरिएबल है इस नेम के अंदर उस बंदे का नाम आ जाएगा, ओके। और अब मैं चाहता हूँ कि जब वो बंदा अपना नेम डाले तो उसका नाम जो है स्क्रीन पर print भी हो जाए, तो उसके लिए मैं सिंपली print का यूज़ करूँगा, print लिखूंगा और फिर यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर नेम लिख दूंगा। आप लोगों ने देखा यहाँ पे print के दोनों यूज़ हो गए, ऊपर वाला जो है स्ट्रिंग वाला तरीका यूज़ हो गया print का, और नीचे वाला जो तरीका है वो वेरिएबल वाला तरीका यूज़ हो गया, ठीक है। तो अब देखो अब क्या होता है, एक बार इसको रन करता हूँ फिर आप लोगों को थोड़ा और अच्छे से समझ आएगा। तो कंट्रोल एक्स वाई एंटर, ठीक है। तो अभी देखिए मैं एल एस टाइप करता हूँ तो वो प्रोग्राम यहाँ पे आ चुका है। तो इसको रन करते हैं, सिंपली python लिखा मैंने, स्पेस दिया, हमारा एल फाइव नाम है प्रोग्राम का, डॉट पी वाई यहाँ पे कर दिया एंटर। तो देखिए अब यहाँ पे एंटर your name लिखा हुआ आ गया। अब मैं अपना नाम लिख देता हूँ, तो मैं यहाँ पे अभी अपना नाम नहीं लिखूंगा, techlicious gyan ही लिख देता हूँ यहाँ, ठीक है। techlicious gyan मैंने यहाँ पे लिखा और फिर मैं जैसे ही एंटर करूँगा तो देखिए यहाँ पे techlicious gyan वापस से print हो गया। क्यों print हुआ? क्योंकि मैंने वहाँ पे print का भी तो यूज़ किया था ना, यानी कि अब मैं एक बार उस प्रोग्राम को खोलता हूँ पहले, ठीक है। आप लोग देखिए यहाँ पे दो बार print हुआ है। तो मैं यहाँ पे नैनो डालता हूँ L five dot P Y, okay enter.
तो देखिए क्या हुआ, पहले क्या हुआ कि मैंने यहाँ पे print करवाया एंटर your name, तो उस बंदे का नाम ये एंटर your name print हुआ। फिर यहाँ पे input फंक्शन की मदद से पता क्या हुआ कि एक खाली सी जगह आ गई जहाँ पे वो बंदा अपना नाम लिख सकता है, ठीक है। तो input की वजह से क्या हुआ, एक खाली सी जगह आई। फिर जैसे ही उस बंदे ने अपना नाम लिखा तो वो नाम कहाँ चला गया, नेम नेम के नेम नाम के वेरिएबल में, ये जो मैंने बनाया था नेम नाम का, आप लोग चाहो तो किसी भी नेम से बना सकते हो। और फिर मैंने print का यूज़ करके उस नेम नाम के वेरिएबल के अंदर जो भी सामान होगा, चाहे वो कुछ भी डाले, ठीक है, वो जो है print हो जाएगा स्क्रीन पर print कमांड की वजह से। तो देखा आप लोगों ने, सिंपल सा प्रोग्राम था, आप लोग input का जो एक यूज़ है वो सीख गए। अब input को एक और तरीके से यूज़ कर सकते हैं, वो तरीका मैं आप लोग बताता हूँ। तो उस तरीके में क्या होता है ना, सिंपली हम लोग जो ये ऊपर वाला print है ना, जो इस print को यूज़ नहीं करते, समझ गए, वो जो है हम input के अंदर ही लिख देते हैं। तो दूसरा तरीका कैसे यूज़ कर सकते हैं हम input को, वो देखते हैं। तो उसके लिए मैं सिंपली क्या करूँगा ना, सबसे पहले हम लोग एक वेरिएबल बनाएंगे, क्योंकि वेरिएबल बनाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जो भी नाम बंदा डालेगा, नाम या कोई भी input यूज़र हमारा डालेगा, वो नाम कहाँ पे सेव होगा, वेरिएबल के अंदर ही सेव होगा। तो मैं यहाँ पे वापस से इस बार एज को लेते हैं गाइस, ठीक है, नेम तो हो गया, एज लेते हैं बंदे की, तो एज लिख दिया, फिर is equal डालेंगे और यहाँ पे input कमांड का यूज़ करेंगे। तो ये दूसरा तरीका मैं बता रहा हूँ। तो मैंने input डाला, अब यहाँ पे ये ब्रैकेट डालने के बाद ना डबल कोट के अंदर हम लोग को जो मैसेज देना है, print कराना है स्क्रीन पे कि भाई आप लोग ये टाइप करो, जैसे मैंने आप लोग कहा था ना एंटर your name, तो मैंने print कैसे करा था। अब मेरे को यहाँ पे एज चाहिए, तो मैं सिंपली यहाँ पे लिख दूंगा एंटर your as, ठीक है, और यहाँ पे डबल कोट से इसको कर दिया क्लोज, और यहाँ पे ब्रैकेट से इसको कर दिया क्लोज। तो देखिए अब क्या होगा, अब input के वजह से एक जगह बनेगी जहाँ पे बंदा अपना input देगा, लेकिन उससे पहले एंटर your age print हो चुका होगा, ठीक है। और उसके बाद print भी तो कराना है, एज को print भी कराना है। जब वो बंदा अपनी एज print उसके अंदर डालेगा तो वो एज हमारे पास आ जाएगी, फिर उसको दिखाएंगे भी तो यूजर कि हाँ भाई तुम्हारी एज हमारे पास आ चुकी है। तो उसके लिए हम simply P R I N T print लिखेंगे और यहाँ पे एज को है जो सिंपली print करा देंगे, ठीक है। देखिए वेरिएबल कितने यूज़ हो रहे हैं, समझ गए ना, सारा काम जो है वेरिएबल्स का ही होता है, समझ गए, सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में। इसको सेव करते हैं, control X Y enter, save हो गया। चलिए अब इसको फिर वापस से रन करते हैं। मैंने एल एस टाइप किया, हमारा जो वो आ चुका होगा। तो python कमांड लिखा मैंने, स्पेस डाला, L five dot P Y लिखा, कर दिया एंटर। तो देखिए यहाँ पे पूछता है एंटर your age, भाई अपनी एज टाइप, अपनी एज लिखो, तो मैं यहाँ पे अपनी एज डाल देता हूँ, ठीक है, और फिर मैं कर देता हूँ एंटर। तो देखिए यहाँ पे अठारह print होके भी आ गया। तो देखिए कितना सिंपल सा तरीका है, ठीक है। input का यूज़ आप लोग सीख गए, बाकी जो input का जो अच्छे से यूज़ हम लोग सीधे सीधे काम करते करते सीखेंगे। आज आप लोग ने बहुत सारी नई चीज़ें सीखी गई। तो ओके, अगर आप लोग मेरी वीडियो को यहाँ तक देखो यार, thank you so much यार, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में जो है अपना नेम ज़रूर बताना, मैंने आप लोगों को अपना बताया, आप भी अपना बताना अगर आप लोग यहाँ तक मेरी वीडियो को देखते हुए आए तो। तो ठीक है फिर।
सो गाइस, अगर आपको इस लेक्चर में कुछ अच्छा जानने को मिला हो, ओके, कुछ आपके काम का लगा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, ओके, एंड इसके अलावा अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर ही देना। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए गुड बाय।